आइए तो आज बनाते हैं chhoti machhali की recipe. और इस तरीके से अगर आप chhoti machhali की recipe एक बार बना लेंगे ना तो बार-बार इसी तरीके से बनाएंगे, क्योंकि ये बनता ही बहुत स्वादिष्ट है। तो चलिए आइए बनाते हैं कि और जानते हैं इसका प्रोसेस। तो यहाँ पे देखिए मैंने लिया है chhoti machhli, जो कि ये वज़न में छः से सात सौ ग्राम है। और ये पता नहीं कौन सी मछली है, हमें नाम नहीं पता, पर ये देखने में देखिए एक ही साइज़ का है और बहुत अच्छा ये फ्रेश है, इसलिए मैं ले आई थी इसे। और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। तो चलिए जानते हैं कि इसमें और मैं क्या डालूँगी मसाले में। तो मैंने यहाँ पे देखिए एक ही प्लेट में मसाला रखा है, जिसमें कि जीरा है, धनिया है, थोड़ा सा थोड़ा सा काली मिर्च है, और मैं डेढ़ से दो चम्मच पीली सरसों ली हूँ। आप चाहें तो काले वाले सरसों ले सकते हैं। और अदरक है, और मतलब लहसुन छील के लिया है, और रेड चिली है। तो इन सबको मैं क्या करूँगी कि एक मिक्सर जार में डाल के और थोड़ा सा हल्का पानी डाल के इसे एक अच्छा सा पेस्ट बना लूँगी, क्योंकि मसाला जो ये मछली है ना, इसमें सरसों वाला जो मसाला होता है यही बहुत ही अच्छा लगता है, मतलब स्वादिष्ट बनता है। मछली में तो सरसों बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और हमारे गांव में और हमारे यहाँ ख़ास करके ये जो recipe है ना, सेम इसी प्रोसेस से बनता है, इसलिए मैं अपने घर के तरीके से बना रही हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मसाला मैंने कुछ इस तरीके से रेडी किया है और बहुत अच्छे तरीके से ये पिस चुका था। तो इसे मैं डायरेक्टली मछली में ही डाल ले रही हूँ और साथ में जार को धो के थोड़ा सा मैंने पानी ऐड कर दिया है और साथ में स्वाद अनुसार मैंने नमक डाला है और यहाँ पे एक चम्मच करीब हल्दी है और ये है कश्मीरी रेड चिली पाउडर। और, और हमें क्यों कुछ भी नहीं डालना है, क्योंकि मैंने ज़्यादातर चीज़ जो भी है मसाला पीसने के टाइम में ही डाल दिया था। बस इसे अब हल्के हाथों से मिक्स करना है, क्योंकि ये मछली छोटा सा है, दबा के करेंगे तो ये फिर अजीब सा हो जाएगा। तो इसलिए मैंने हल्के हाथों से देखिए सारे जितने भी मछली थे ना उसमें मिक्स कर दिया है। बहुत बढ़िया तरीके से ये मिक्स हो चुका है। तो चलिए अभी हम जानते हैं कि आगे क्या करेंगे। इस तरीके से आप ना एक बार ज़रूर बना के खाइएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा और घर में सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए यहाँ पे देखिए मैंने लोहे वाला कढ़ाई लिया है। वैसे तो गांव में इसे मिट्टी के बर्तन में बनाया जाता है, पर हमारे पास मिट्टी का बर्तन नहीं था, इसलिए मैंने लोहे का कढ़ाई लिया है। और इसमें मैंने आधा चम्मच करीब मेथी का दाना डाला है। मेथी का दाना मतलब ज़रूर डालिएगा, मछली में बहुत ही अच्छा स्वाद आता है इसका। मतलब मेथी जब ये चटक जाएगा ना, ब्राउन होने देंगे इसे, अभी अच्छे तरीके से इसे पकने देंगे। और मतलब चम्मच के सहारे से ना जो तेल है चारों बगल जो कढ़ाई है उसमें लगा देंगे ताकि मछली सटे नहीं।
और साथ में मैंने आधा चम्मच जीरा डाला है, उसे भी ब्राउन होने दिया है। और मैं फिर मतलब मछली को डाल रही हूँ यहाँ पे। मछली को देखिए इस तरीके से हाथ से फैलाते हुए मैं डाल रही हूँ। और एक ही बार में मैं जितना भी सारा मछली था ना, एक ही बार में डाल दी थी। आप चाहें तो दो बार में भी डाल सकते हैं, पर मैं यहाँ कढ़ाई में एक ही बार में कर लूँगी। इस तरीके से फैला के इसमें डाल देना है, जाके चारों तरफ पूरा कढ़ाई मेरा भर चुका था। तो आप जैसे दो बार में इसको फ्राई कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए मैंने फैला के इसे छोड़ दिया, इसे चलाना वाला ना कुछ नहीं है, बस मैंने ढक्कन लगा के इसे छः सात मिनट के लिए छोड़ दिया था। आप देख सकते हैं मैंने चार पाँच मिनट के बाद मतलब इसका ढक्कन निकाला था ना, तो इस तरीके से पानी मतलब इसमें से रिलीज हुआ था। और सेम इसी पानी से ना ये पक भी जाएगा और भुनेगा भी, इसलिए इसमें अलग से कुछ भी ऐड नहीं करना है। और पाँच छः मिनट के बाद मैं इसे देखिए इस तरीके से पलटूँगी धीरे धीरे हल्के हल्के तरीके से, और पलट के फिर से ढक्कन लगा देना है। बस यही प्रोसेस में करते जाना है। और ये पकने में पंद्रह से बीस मिनट लगेगा फ्राई होने में और हो जाएगा। तो बीच बीच में इस तरीके से चलाते भी रहना है, ढकते भी रहना है, ताकि मसाला भी पके और ये भी जो है कुक हो जाए अच्छे तरीके से। अगर आपको बीच में ऑयल कम लग रहा है ना, तो बीच में ऑयल इस तरीके से डाल के और चारों तरफ पीस में फैला दीजिए, तो बहुत अच्छे तरीके से ये हो जाता है। तो इस तरीके से देखिए मैंने तेल को डाल के फिर से इसको इस तरह से उलट पलट दिया है, ताकि सारे जितने भी मछली है उसमें लग जाए। और इस तरह से उलटते पलटते पंद्रह से बीस मिनट हो गया और देख सकते हैं कि ये फ्राई हो चुका है, एक एक अलग अलग हो चुका है बहुत बढ़िया तरीके से। तो चलिए आइए इसे सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं एक प्लेट में निकाल रही हूँ, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा मतलब दिख रहा है और खाने में भी उतना ही स्वादिष्ट बना था। आप एक बार ज़रूर इस तरीके से बनाइएगा, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। मेरे घर में ज़्यादातर अगर इस तरह से chhoti machli fry होता है ना, तो इसी तरीके से होता है। तो चलिए आइए मिलते हैं।